तो आज का वीडियो बहुत ही खास होने वाला है क्योंकि आज की वीडियो में मैं आपको grid method से related सारे doubt किलियर करने वाला हूँ और इसी से related मैंने कल instagram में एक story डाली थी जिसे मैंने आप से पूचा था कि अगर आपके पस कोई query है कोई doubt है grid method से related तो आप मुझे से पूच सकते और आप लोगों ने भी भरबर के question पूचे है मतलब एक ही topic पे एक single topic पे इत्ते सारे question मैं expect नहीं कर रहा था मुझे 100 से भी ज्यादा question आया है मैंने count तो नहीं किया बट उससे ज्यादा ही होंगे पर उन में से बहुत सारे लोगों के question जो थे वो common थे तो उनको देखो यहां पर मैंने note down भी किया है proper और सब question को compile करके 24 अलगलग questions मुझे देखने को मिले है और भी question होंगे सायद मुझे लगलग question मिलकृ है तो शारे question का answer यहां पर वीडियो में देखने को मिल जाएगा बहुत सारे question में बेसिक वह बहुत सारे question मिल जाएगा कुछ questions हैं जो example के साथ मैं आपको बताऊंगा कुछ questions जो है वो बनाने के पहले start में ही आपको उसका answer दे दूँगा और कुछ questions का answer आपको वीडियो के end में मतलब बनाने के बाद मिल जाएगा तो वीडियो को दियान से देखना के लिए उसका नाम क्या है तो सबसे पहले मैं वो पता देता हूँ आपको यहां पर simply आपको play store पर जाना है अगर आप android यूज कर रहे होतो और app store में कौन सा नाम है मुझे नहीं पता search करके देखना क्या पता मिल जाए तो यहां पर आप जाओगे play store में play store में जाने के बाद आपको यहां पर लिखना है यहां पर grid for artist यह आप लिखोगे आपको एक application देखने को मिल जाएगा यह वाला अगर आपको नहीं देख रहा हो तो मैं अच्छे सा दिखा देता हूँ यह वाला इस पर हम क्लिक करेंगे अच्छे सा नाम देख लो आप लोगो देख लो यह आपको जाकर इंस्टॉल कर लेना है इसका लिख भी आपको डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा आगे इसके बारे में डीटेल में बार करेंगे उसके बाद अगला कुछ्छे ने बॉक्स का साइज क्या रखना है और इससे से रेटेट एक दो और कुछ्छे ने ग्रीट का साइज क्या होना चाहिए तो यार देखो मैं अगर मैं पर्सनेली बता हूँ तो मैं 20 mm यूज़ करता हूँ 2 cm या फिर 20 mm एक बॉक्स का साइज बॉक्स का साइज जो हम इतने सारे ग्रेड बनाते हैं इस तरीके से ठीक है तो ये ये वाली जो लेंग्थ हो गई वो 20 mm में रखता हूँ या फिर 2 cm बोल सकते हैं ये वाली ठीक है तो साइज आपकी उपर है आप कौन से साइज में कमफर्डेवल हो कौन से साइज में आप अच्छे से अक्यूरेसी अच्छीव कर सकते हो एक चीज आपको ध्यान रखना यह अतनी एक्यूरेसी अच्छीव करने के चांसे साव बढ़ जाते हैं अपकी जो मतलब वो थोड़ा कॉंपलिकेटेड हो जाता है जितना ज्यादा ग्रिड होता है तो होगा क्या कि जितने ज्यादा ग्रिड ड्रोगे उतना ही ज्यादा आपके पस रेफ्रेंस लाइन से तो इसलिए मैं हमिशा 20 mm 25 या 30 mm रखता हूं आप जिसमें भी कमफर्टेवल आप अलगलग साइज पर ट्राय कर सकते हो जिसमें आपको कमफर्टेवल लगता है आप वह चूज कर सकते हो कोई साफिक्स नहीं कि मैं 20 mm यूज कर रहा हूं तो आपको भी यूज करना ऐसा कु रखता हूं या फिर थोड़ा बड़ी साइज में गया है तो थोड़ा ग्रीट का साइज बढ़ा सकते हैं तो कम्प्लीटली आपके उबर आप किसमें कमफर्टेवल ओके उसके बाद किसी ने पूचा है कि सुट वी यूज डाइगोनल ग्रेड तो यह भी आपके उपर मैं परस्नली अगर मैं बोलूं तो मैं वह डाइगोनल ग्रेड यूज नहीं करता हूं मुझे वह थोड़ा से कॉंप्लीकेटल लगता है और मेरा काम वैसे स्क्वाइर में भी हो जाता है ज्यादा कहीं दिक्कत होती नहीं और जहां पर मुझे ज्यादा रेफरेंस पॉइंट क जर्वत पढ़ती है तो मैंने आप अल्रेडी बता रखा कि मैं डिवाइडर यूज करता हूं और भी अच्छे साक्यूरेसी अचीव करने के लिए अगर यह डिवाइडर और यह सारी चाहिज यूज नहीं करना चाहते हो तो आप डाइगोनल ग्रेड यूज कर सकते हो जादा reference line आपके पास होगा है यहां पे एक दो तीन теп इतने चोटे से रिया में 5 reference लाइन oh आगर अपनी उस पॉइंगal जाए treat च्रहले होगा संस्ला जैड़ा नि 도्हों जैगा तो जितना ज्यादा reference line reference point होगा उतना ही ज्यादा accurate बनेगा आपका outline उतना ही आसानी से बट वही है कि ज्यादा छोटे size में आपने इत्ते सारे draw कर दिया तो फिर आप इसी मूलत जाओ और लेंड पे ज्यादा ध्यान नहीं जाएगा तो diagonal मैं use नहीं करता हूं बहुत सारे लोग use करते हैं उनका personal choice है तो आप यूज करना चाहते हों भी यूज कर सकते हों किसी ने पूछा है कि विल वी यूज flexibility of hand कि grid method यूज करने से मेरी flexibility कम हो जाएगी क्या तो ऐसा कुछ भी नहीं है ऐसा नहीं है कि हम मतलब इसी पर focus कर रहें यह भी एक type है और अलग-लग इसके बाद आपको shedding भी करना तो वहाँ पर flexibility में कुछ खास difference नहीं पढ़ने वाला यार निसिंत होके यह method यूज करो ठीक है कोई flexibility पर difference आपको नहीं देखने को मिलने वाला ओके इसके बाद एक बहुत इंट्रेस्टिंग सा question है जो कि बहुत बार मुझसे पूचा गया है कि बहुत लोग बहुत सारे आर्टिस्साइद उनको बताते हैं कि grade method जो है इसको consider करते हैं as a cheating और यह बहुत लोग यह भी बोलते हैं कि अगर आप grade method यूज करोगे तो आपके इंप्रोव नहीं होगी तो ऐसा कुछ भी नहीं है ऐसा कुछ भी नहीं है और एक एक जांपल के थूँ आपको मैं समझानी की गोसिस करता हूं सपोज आपको जैसे साइंस है साइंस में हमें चार तीन सब्जेक्ट होते हैं physics chemistry math ठीक है अब यहां पे अगर मैं बोलूँ तीनों में अलग टाइप के चीजे पढ़नी होती है अलग अलग तरीके से दिमाग चलाना होता है अगर मैं यह बोलूँ कि बाइलोजी एक cheating है बाइलोजी पढ़ोगे तो आपका दिमाग यह हो जाएगा बहुत जाएगा समझ रहो एक बस दिमाग में लोगों के बिठाए है या पीर है जैसे हमारे पास outline ड्रो करने के लिए बहुत सारे methods हैं चाहिए वह freehand ले लो measurement method ले लो ले लो या फिर grid method ले लो तो यह सारे parts है उनी चारो parts में से एक part है grid method जिसको हमें जानना चाहिए अगर आप केवल grid method को ही बनाते हो और किसी और method पर ध्यान नहीं देते अपने आपको explore नहीं करते हो आगे जाके तो आपको दिक्कत हो सकती है किवल अगर आप एक ही चीसे focus करते हो तो इसके आगे किसी का सवाल यही है कि अगर हम केवल यहां पर कि अगर हम केवल grid method को use करते हैं तो क्या हमारे future और या फिर हमारे drawing को affect होता है तो बिल्कुल होता है किवल आपको grid method पर ध्यान नहीं देता है अगर यह video grid method पर तो ऐसा नहीं बोल रहा हूं कि आप free hand मत बनाओ free hand के practice मत करो measurement method पर ध्यान मत दो सब पर आपको करना है सब अलग-लग methods को आप देखो जो आपको comfortable लगता है उस पर आप ज़्यादा time spend करो बाकी को थोड़ा-थोड़ा time देखे practice करते रहो ठीक अगर मैं grade method से कुछ चीज़े draw कर रहा हूं तो ऐसा नहीं है कि मुझे free hand नहीं draw करना आता या फिर मैं measurement method से draw नहीं कर पाऊंगा होता क्या है कि किसी एक method पर ज्यादा deep जाते हो तो आपके अंदर एक confidence आता है और वह confidence को आप उधर apply कर सकते हो अपने आपको explore करने के लिए अलग-लग methods को सीखने के लिए और यह असान तरीका आप यहां से इंटर करते हो और इसमें डीप जाते हो एक अच्छा सा accuracy अचीव कर लेते हो शेडिंग पे काम करके एक अच्छा drawing बना लेते हो ना तो आपके अंदर एक confidence build-up होता है उसके बाद दीरे-दीरे अलग-लग methods को आप सीखना स्टार्ट करो अगला किसी ने पूछा है इस तरीके के दो कुष्चन है कि ग्रेड मेतड यूज करने के बाद भी ऑट लाइन पर्फेक्ट नहीं बन रहा है तो उसका एक ही अंसर है कि अप्रैक्टिस करो क्योंकि अब इससे जादा क्या ही कर सकते ग्रेड मेतड से आपका काम और भी क्योंद प्रैक्टिस के जरुवत है अच्छे से समझो मेथरड को अच्छे तरीके से अब्ज़र्व करें जो भी आप डौकर अच्छे तरीके से उसको देखो अब्ज़र्व करो ध्यान लगा और प्रैक्टिस ज्यादा करो बनने लगज जाएगा इसा कुछ नहीं किमने वीडियो बना दिया तो आप परफेक्ट बना लगे ऐसा कुछ नहीं है, प्रक्टिस तो आपको ही करना है, मैं बस चीजे समझा दूँगा, किस तरीके से करना है, करना तो आपको ही है, तो हम स्टार्ट करते हो, बहुत सारे कुछिच्चिन मैं बनाते हुए भी आंसर दे किसी भी स्टेंडर साइज में फिट नहीं होता, यह मैंने कस्टम बनाया, और बहुत लोगों का यह भी सवाल था कि जब हमारे पास कस्टम साइज का पेपर हो तो उसमें हम ग्रेड कैसे बनाए, तो यह भी आपको देखने को मिल जाएगा, इसमें थोड़ी बहुत हैं, वो मैं आपको बता दूँगा, उसके बाद पेंसिल में कोई भी रेंडम है, वो यूज कर लेंगे, और यहां पर थोड़ा बहुत डीटेल देना होगा, तो मैं मेकनिकल पेंसिल यूज कर लूँगा, और यह वाले स्केल, स्केल हम यूज करेंगे, गिरिट बनाने में ठीक है, ओके तो हम इस application के बारे में समझते हैं, थोड़ा डीटेल में, और ध्यान से देखना, बहुत कुछ है इसके अंदर भी, यहां पे जैसे ही आप इस application को open करते हो, तो आपको यहां पे दो option, चार option देखने को मिलता है, सामने आपको दिखने को मिलता है, सो लेबल, अगर मैं इसको अंटिक कर दूँ, तो आप साथ देख सकते हो, तो यहां पे नवरिंग देखने को मिल जाता है, यह दोनों चीज आपको बहुत हैं, उसके बाद हम option में जाते हैं, और यहां पे सेल का साइज है, यहां पे सेलेक्टेड है 20 mm, इसका मतलब मैंने बता दिया अल्रेडी, यहां पे मैंने अल्रेडी पता दिया कि 20 mm क्या होता है, यहां पे आप देख सकते हो, जो भी हम ग्रेड साइज बनाते हैं, तो वो, एक मिट, ठीक है, तो यह जो है, यह वाला, यह 20 mm का है, जो कि हमें, हमें पेपर पे 20 mm का एक बॉक्स बनाना है, ठीक है? यहां पे इफेक्ट देखने को मिल जाता है, अगर आपका जो आप ड्रॉ कर रहे हो, अगर आपका जो रेफरेंस पिक्चेर वो कलर में है, तो यहां उसको ब्लैक और वाइट भी कर सकते हो, ठीक है, आउटलाइन में करने की जरूरत नहीं है, अगर आपको ब्लैक और लिखा है ताकि आपको अच्छे से यह दीखे, कोई भी कलर रख सकते हो, यहां पे स्टोक है, यहां पे नमबर वन लिखा हुआ है, तो यहां पे आपको आपको वन ही रखना है, इससे होता गया है, जो यह इसकी जो तिकने से वो बढ़ जाती है, अगर आप इसको इसका न उसके बाद कोई कुछ खास काम का है वेकर asais ससी आपको द्रॉक्ण ग्रॉ पर अवह साइस निख करना उसके बाद के जाते यहां पर सक उत विह को तीन वाइस देखने को मिल जाता है कि पहरा देखने को मिलता है औरेंटेशन जहां पर अफीटalayन आटायं ओर यहां मतलब ऐसा है यह हो गया horizontal और यह हो गया vertical तो आप देख लो कि reference किस तरीके से कैसे आपको ड्रॉव करना है तो आप यहां पर select कर सकते हो यहां पर vertical हम ड्रॉव करेंगे उसके पेपर का size आग जैसा कि मैंने बताया कि यह है देखो standard size है A4 size का है तो आप simply यहां पर option देखने को मिल जाता है A4 ठीक है यहां से आप select कर सकते हो तो आगे का process में बताऊंगा लेकिन अगर आपके पस इस तरीके का कोई reference picture है जो आपके standard size पर fit नहीं हो रहा है आपको एक custom size लेना तो यहां पर आपको देखने को मिल जाता है custom अब यह कैसे size इसमें भी draw करेंगे और इसमें भी draw करेंगे तो फिलाल मैं standard size में draw करता हूं orientation हमें vertical रखना है और size में रखना है A4 ठीक है यहां पर मैंने अब यहां पर picture select करने को बोलेगा कि कौन से reference picture को यहां पर आपको select करना है तो यहां पर मैं करने गया और मैं भी draw करने वाला हूं महेंस बाबू जो south indian actor है बहुत ही versatile लगता है उनका मैं draw करूंगा तो यहां पर मुझे reference पेक्चर देखने को मिलिया है अब देखो यहां पर आपको crop करना है size के साब से क्योंकि आप यह इसका जो ratio है इनका height और weight का वह आप change नहीं कर सकते क्योंकि मैंने वहां पर black and white रख रखा था तो यह automatically black and white में convert हो गया अब हम इसको draw कर सकते हैं अगर अगर हम यहां पर जो standard size वाला हमने देख लिया अगर यहां पर यह वाला होता जब आपके पस standard size है तो उसको measure करना ही की जरुवत नहीं है यहां पर अल्रड़ी आपको उसे के हिसाप से मिल जाता है ग्रेड वागर और पूरा size उसे के हिसाप से मिल जाता है लेकिन अगर आपके पस custom size है जो यह standard size उसको fit नहीं हो रहा है तो आपको क्या करना है सबसे प 21 cm 21 cm इंटू इसका दूसरे साइड भी measure करना पड़ेगा है यहां पर यह 22 cm 22 cm मतलब 21 x 22 इसका diamonds है अब यहां पर जैसे ही आप जाओगे ना size पर custom पर तो आपको यहां पर जो इसका unit है वो mm में देखने को मिलता है centimeter ना होके millimeter तो आपको पता है कि centimeter को millimeter में कैसे convert करते हैं 10 से multiply कर देंगे तो हो जाएगा मतलब 210 x 220 इतना size हमें रखना है तो width हम रख देंगे जिस तरी किसे हमें है रखना है वेट मतलब यह वाला ही है और height मतलब यह वाला तो आपको ऐसे रखना है 22 को आपको ऐसे रखने है यह 22 है और यह 21 है तो अगर आपको ऐसे ड्रो करने तो यहां पर 22 यहां पर 21 मतब 220 और 210 अगर आपको ऐसे रखना है तो यहां पर क्या हुआ जो horizontal है वो होगय 220 और जो vertical है वो होगय 210 तो height और width आपको समझ में आगे यह height है जो vertical है और यह जो है वो width है तो फिलाल मैं इसको ऐसे रख रहा हूं height को ज्यादा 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 साइज है वो height रख रहा हूं वीड़ वाला चोटा है तो width में मेरे लिख देता हूं 210 और यहां पर मैं लिख देता हूं 220 यहां से हम open करेंगे फिर से हमें reference picture select करने को बोल रहा है यहां पर फिर से मैं वही image select कर रहा हूं और यहां पर देखो almost a square type यहां पर देखने को मिल जाता है यह तो थोड़ा लंबा photo है तो इस पर set नहीं करेगा जादा लेकिन फिर भी मैं यहां पर जिस तरीके साब को photo चाहिए उस तरीके से यहां पर select हो गया और यहां पर हम crop कर रहेंगे तो image select करना आ गया कैसे आपको select करना है वह आपको स इस पर बनाएंगे तो यहां पर आपको simply क्या करना है एक corner पकड़ना है जिसको इधार ही रखना आपको ठीक है उसके बाद scale से हर 2 cm पर mark कर देना है आपको इसे मैंने यहां पर 2 cm पर mark किया यहां पर हर 2 cm mark करने का मतलब यह है कि यह जो इतना area है वो है 20 mm यह भी 20 mm तो 20 20 ऐसा करके आपका बन जाएगा अब किसी का question यह भी था कि grid बनाने में बहुत time लगता है तो आपको अच्छे से बदाएगी क्या draw करना है कैसे ड्रो करना है तो time इसमें कुछ नहीं लग रहा है आदर गंटा बोस्त जादा नहीं होता है कि अरब कुछ बना रहे हैं अच्छे तरीके से तो थोड़ाया time तो देना ही पड़ाएगा तो हमने इस तरीके से कर दिया और यहां पर अब देखो यहां पर क्या confusion होता बहुत लोग यहां पर क्या confusion हो जाते हैं देखो कि इसको सबजना थोड़ा सा यह जो है वोट 20 mm है हर एक पार्टिशन 20 mm है इधर से भी आप देखोगे तो यह भी 20 mm है यह भी ठीक है अब इसी यही चीज़ को इधर ड्रो करने अब यहां पर देखोगे यह कॉर्णर पर मैंने बताती है अब यहां पर यह कॉर्णर देखो यह कॉर्णर पर कौन सा साइज हमें नहीं पता ठीक है यह 20 यह 20 है लेकिन यह किता है नहीं पता अगर अब नीचे आओगे तो यह किता है नहीं पता तो जिस तरीके से जैसे मैं यहां पे scale रखा था यह हमने ड्रॉ। Similarly इसको उछा के हमें ऐसे रखना ऐसे मतर्क धना बहुत लोग जैसे ड्रॉओ कर रहे हैं तो यह वह है के दिधे कि यह से और ठाथ यह आप को कि यह कि यहीं चीज आपको यहां से उठाके यहां रखना है और यह आपको कि अब कर दो कि अब कर दिया है अब वीर्ट वाला है है मैंने Start किया था इस तरीगे सा है यह पर स prize रखा था और 20 कर के इसी तरीखी सा मैं यहां लेकर आना है ऐसे और यहां पर की सबाओ के तो किसी ने ये भी पूछा है कि freehand सही है या ग्रिड मेथड दोनों में से कौन सा सही है दोनों सही है ठीक है दोनों अलग अलग मेथड है दोनों को आपको सीखना चाहिए देखो कि पहले कौन सा सीखना है किससे आपको अच्छी confidence होती है में आपको confidence ही क्योंकि यह होता है कि स्टार्टिंग में बिगनर जो था बहुत ही ज़्यादा उनके अंदर पता नहीं अजीब टाइप का फियर होता है वो मेरे अंदर भी ताहर किसी के अंदर होता है तो एक बार वो फियर हो डर निकल जाता है तो आप कुछ भी ड्र प्रवाओ करने के सारे टोपन टेकनीक सीखो अब कर दो है कि अब हमने पॉइंट बनाया था आमने सामने ना बस उसी को जॉइन करते जाना है ऐसे हैं यह हमने जॉइन कर दिया उसके बद इधर साइट से जॉइन करेंगे कि कुछ ने यह भी पूछा था कि इस इट कंफसरी टू टेक 14 रोज एंड 10 कॉलम नहीं ऐसा कुछ नहीं आपके साइज और जो आप बॉक्स का साइज ले रहा हूं उसके हिसाब से वह आटमेटिक जित्ते रोज वहां पर बना के देगा उता ही आपको यहाँ पर ड्रॉ करना है सब कुछ फिक्स मैंने कभी बोला नहीं कि 14 भाई 10 रोज ही आपको ड्रॉ करना है कि सब्सक्राइब आप एफ और ड्रॉ कर रहा हूं ठीक है और अपने ट्वेंटी में में लिए तो आपको दस चौदा इंटु दस ड्रॉ करने का साइज ऑप्सन आएगा पट वहीं अगर आप एफोर साइज में ट्वेंटी फाइब में में लेके चल रहे हो तो आपके रो इसली हमारा देखो पांच मिनिट का टाइम भी नहीं लगा होगा और यह पुरा तयार हो गया है और यहीं चीज को में यहां पर ड्रॉ कर देंगे तो मैं इस पर वैसे ड्रॉ नहीं कर रहा हूं मैं एक्चुली एफोर पर ड्रॉ करूंगा यह बस मैं आपको समझा रहा था कि अगर आपके पर कस्टम साइज है जो कि स्टेंडर साइज से बिल्कुल मैच नहीं करता है तो आप उसको कैसे ड्रॉ कर सकते हूं आई होप कि आपको यह समझ में आ गया होगा अब हम ड्रॉ करेंगे एफोर साइज पर ठीका और प्रॉसेजर बिल्कुल सेम है सारी चीज इसके वह द जाता हूँ इमेज में लो यहां पर मैं क्रॉप कर लेता हूं अपने हिसाब से जित्ता मुझे बनाना है इतना अ कि यहां से मैं ने कर लिया क्रॉप रिट बन के अगया है 20 mm लानी रखना है तो तो इंप्ले हम यहां पर वो रख दीगे और यहां पर एक और कि जैसे का question था कि इसको हम किस तरीके से erase करें तो मैं वैसे actually आगे बताता हूं जब मैं डोग करता हूंगा तो महां पर मैं बता दूंगा इसको कैसे erase करना है कि सैदिंग करते टाइम या फिर अगर आपका वाटलेंग कंप्लीट हो गया तो वहाँ पर भी आपको कैसे एरेस करना तो इसको मैं ऐसे रखता हूं कि यह हाइट है यह विड़त है ठीक है अग्याइट कि अग्याइट कि अग्याइट तो यहाँ पे जब आप ग्रेट ड्रो कर रहे हो ना तो एक चीज आपको ध्यान रखना है कि बहुत ही लाइट प्रेसर से मतलब अग्याइट अग्याइट प्रेसर अपको बस पेंसिल को रहना रखना और ड्रो करना इस तरीके से कि वह इसली एरेस हो जाए या फिर इतना लाइट ड्रो हो कि उसको एरेस करने की ज़रूरत न पड़े जो आप सेडिंग कर रहे हो तो उसी के साथ मिक्स हो जाए प्रेसर लगाओगे तो वह ना इरेस होगा दो इरेस भी होगा तो किसी का सेम कुष्चिन था कि वह जो इंडेंटिंग मार्क जो हो जाता मतलब वह जब आप इसको ड्रो करते हो एक मार्क रह जाता है उसको हम किस तरीके से रिमूव करें तो रिमूव करने से अच्छा है कि आप वैसा ड्रॉई ही ना करो कि वो लाइन पड़े मतलब वो मार्क पड़े और अगर वो अपने प्रेसर दे के ड्रॉई भी कर दिया तो आप इरेस करने के लिए नॉर्मल जो ये मतलब इस तरीके के जो इरेजर हैं मोग keeping कर दो इरेजर या फिर मेकानिकल इरेजर या फिर नॉर्मल इरेजर के तरॉइ आप यरेजर की जरुप मत रदाए है और इसके लिए ब्राया करने के लिए पहेशी है अरकिंगर आप सबस्सांने तो और भी अच्छे श्म रहेगा तो यहां पर आपको एक वेरियेशन देखने को मिलेगा यहां तक देखो आपको लाइन देखने को नहीं मिल रहा है आपको यहां देखनी रहा होगगा बहुत लाइटीills रोड़ है जूर्त कैम्परा है ओनने दिखनी रहा है और यहां पर नीचे देखोंगे कुछ दूर तक हलका हलका दिखाए देख़ाएँ रहा है यहां पर मैंने 2H यूज़ किया है, यहां से यहां तक मैंने 1HB यूज़ किया, यह 3-4 लाइन में मैंने बहुत हलका प्रेसर यूज़ किया, और यह मैंने यूज़ किया, तो आपको यह वाला रखने है, जो दिखे भी ना, इसमें क्या होगा है कि आपको Erase करने ही जरूवत नहीं पड़ेगे, personally मैं कभी Erase नहीं करता है, बहुत कम ऐसे टाइम होता है, जब मुझे Erase करने की जरूवत पड़ती है, मैं इतना Light Draw करता हूँ कि वो Setting के साथ Mix हो जाता है, अगर आप यहां यह वाला भी यूज़ करता हूँ, तो वो भी ठीक है, बहुत EASY है, Erase भी हो हो गए, तो यहां पर आपको, अगर आप इसको Erase भी करता हो नो, तो वही एक Mark रह जाता है, जो कि आपको बिलकुल अच्छा देखने को नहीं मिलागा, तो ध्यान से आप Draw करोगे, तो कोई Problem नहीं है, प्रेसर अगरा पर कंट्रोल रखो हमेशा, तो यहां पर मुझे थोड़ा अपना नुकसान करवाना बढ़ेगा, क्योंकि, यह इतना लाइट है कि आपको दिखेगा नहीं, तो आगे का प्रोसेस आपको ऐसे नहीं समझाएगा, तो मैं थोड़ा, तो हमारा ग्रेट बन चुका है, ग्रेट बनाने के बाद यहां पर जो numbers लिखे हुआ है, यह आपको लिखे देना है, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, अब जो आगे का प्रोसेस है बहुत important है, ध्यान से देखना उसको, ठीक है, यहां पर सबसे पहले आपको इसका जो actual size है, जो आप यहां पर draw करने वाला हूं, उतना आपको zoom कर लेना है, अब यहां पर दो option है आपके पास, या तो आप यहां प एक मिनट, जब आप यह लाइन को scale से measure करोगे तो आपको 20 mm देखने को मिल जाए, यहां देखो, पर इग्जाक्ट 20 नहीं है, तो एक एक्जाक्ट एकदम accurate result के लिए मैं हाँ पर divider use करूँगा, और यहां पर सबसे पहले, दो लाइनों के बीच में मैं इसको रख लूँग यह, तो यह भी इसका distance हो गया 20 mm और इसको मैं उतना ही जूम करने की कोसिस करूँगा, यहां पर देखो हलका सा चोटा है, इसको बड़े ही ध्यान से, इसको मैं साइटर देता हूँ, तो अब इसका जो size है, वो exactly वही size है, जो यहां पर draw करने वाला है, तो आगी का process मैं बताता हूँ, अब आपको क्या करना है, एक box आपको पकटना है, जहां से आप start करोगे, suppose मैं यहां से start करता हूँ, ठीक है, और यहां पर जो मैं आपको बड़ाने वाला हूँ, बहुत ही ध्यान से सुनना, यह सुनने के बाद, इसको अच्छे से समझने के बाद, आपको कोई भी दिक्कत नहीं होने वाली, आपका जो सिकायच है कि grid method यूज़ करने के बाद भी आप accurate outline यह draw कर पा रहे हो, तो वो आपकी सिकायच दूर हो जाएगी, ध्यान से देखना बस, numbers हम चेक कर लेंगे, उपर से 3, और नीचे से 2, बतला उपर से 3, नीचे से 2, यह वाला बाद, ठीक है, थोड़ा पास से मैं आपको दिखाता हूँ, अब यहाँ पर मैं जो बता रहा हूँ, वो समझने की कोशिश करो, अब यहाँ पर, यह बॉक्स पर हमें यह ड्रॉख रहा हूँ, यह बॉक्स पर यह, ठीक है, अब यहाँ पर, या तो आप, इसके जो center line है न, उसको mark कर लो, या फिल, imagine कर लो, अपने mind में, चलो और भी अच्छे तरीके से बताने के लिए, मैं यहाँ पर, mark कर लेता हूँ, almost center को मैंने, चार reference point मैंने निकाल लिया, अब इसको यहाँ पर देखना है, कि यह line किते दूर से cross कर रहा हूँ, और यह, क्योंकि यह box में, देखो, hair का जो line है, वो यहाँ पर और यहाँ पर, बस दो ही जगा पर cross कर रहा हूँ, तो हमें दो ही line ड्रॉ कर लिए है, तो यह त यहाँ पर mark कर लो, यह हो गया, उपर से भी, ठीक है, दो line हमें मिल गया, अब इसको हमें join करना है, जैसा ही है, यह हलका से यहाँ पर आपको curve दिख रहा है, उसी तरीके से, तो यह हो गया, उसके बाद आगे देखेंगे, यहाँ, यह वाले line से cross कर रहा है, तो यहाँ पर इस तरीके से, तो हर बार आपको divider ऐसे जगह पर use नहीं करना है, यहाँ पर थोड़ी बहुत ही ज़रुदर होता भी है, तो चल जाएगा, जब आई वगरा लिपस पर आप जब जाते हो तब वहाँ पर जरुदर बढ़ती है, तो क्योंकि वहाँ पर accuracy के ज़्यादा जरुदर होती है, इधर चल जाएगा, तो इधर आपको कुछ खास measurement नहीं करना है, आपको बस हर एक box जिस भी box पर आप काम कर रहे हैं, उसका half imagine करना है, और उससे relate करना ही कि हाप से कितना दूर पे है, कितना right side में, कितना left side में, जैसे कि यहाँ पर, यहाँ पर दिखर रहा है ठीक है, यह इसका center point होगा, center point से थोड़ा सा mundane, यहाँ पर इतना एतना अगहाँ दोढ़ता है, वैसे कुछ है नहीं जब इतना दूर तक आ जाते हो थोड़ा सब ध्यान लगा लेते हो अच्छे समझ जाते हो तो आपको ज्यादा मुस्किल नहीं होता है इसको ड्रॉ करने में अब किसी भी बॉक्स में जैसे मैं अभी इस बॉक्स में काम कर रहा हूं तो आपको इस अधार ध्यान नहीं देना पूरा यह बॉक्स अच्छे तरीके से ड्रॉ कर लेना जैसा यहां पर इदर अधार ध्यान दूगा है तो फिर ऐसे ऐक्यूरेसी मिलेगी नहीं तो यहां पर एक और इंट्रेस्टिंग सा कोश्टिन पूछा गया है कि डिवाइडर के अलावा कोई और टू ले क्या मिजर्मेंट लेने के लिए क्योंकि डिवाइडर से स्क्रेच मार्क्स आ रहे हैं स्क्रीन पर मैं भी बहुत टाइम से यूज कर रहा है और कोई स्क्रेच मार्क्स नहीं आ रहा है अगर आप कोई और टूल यूज करना चाहते हो तो आप स्केल यूज कर सकते हो या फिर कुछ और ऐसा चीज जिससे आप रेफरेंस हमारा में मोटिव जो है वह रेफरेंस पॉइंट निका मोटिव यूज कर सकता हैम तो आभे किसी ने रिक्वेस्ट करी है रियल टाम वीडियो अपろõड करने के लिए तो रियल टाम वीडियो में प्राबलम क्या है मोग वह मैं आपको बताता हूं सबस्पहले बात कि मेरे पास एक phone ही है जिससे मैं recording करता हूँ और editing सारी चीज़े मैं phone से करता हूँ तो जब मैं real time video record करता हूँ तो उसके लिए बहुत जादा space चाहिए रहता है अगर वो record कर भी लो तो editing में इतना जादा load नहीं ले पाता है phone तो बहुत problem होता हूँ और उसको edit वगरा करने के बाद मैं अगर export भी कर लूँ तो file बहुत बड़ा हो जाता हूँ और मैं phone के data से ही upload करता हूँ तो इतना सारा data भी नहीं होता है और होता भी है तो speed limited speed होता है तो बहुत जादा मुस्किल हो जाता है मैंने एक दो video डाले है real time वो जाके आप देख सकते हो तो मैं try कर रहा हूँ और हमेसे करता भी हूँ जब मुझे मौका मिलता है तो मैं real time video upload करनेगा डाले हो पाले होता है झाल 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 पॉर आज इल वीडियो सापको कुछ नभू सेखने को मिला होगा तो मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए बाबाई